Hello everyone, my name is Trivesh. अच्छा, एक कमेंट आया था अभी कल परसों ही मेरे एक चैनल पे कमेंट आया था कि सर आप हर वीडियो में अपनी क्लासेस को प्रमोट मत करो। लेकिन देखो मैं तो करूँगा। क्यों करूँगा? क्योंकि मैं कोई मार्केटिंग नहीं चलाता हूँ, मैं इतनी कोई फ़ीस चार्ज नहीं कर रहा हूँ कि जो मैं उसमें से बहुत सारा पैसा बचाकर अपनी मार्केटिंग टीम को दे सकूँ, ये सब कर सकूँ। ठीक है, जो लोग मुझसे पढ़ते हैं वो इस चीज़ को जानते हैं। मेरे पास एकमात्र ज़रिया है यूट्यूब जिससे मैं प्रमोट कर सकता हूँ, तो मैं क्यों ना करूँ। ठीक है, ये चीज़ अच्छी है कि चलो ठीक है, आप रोज़ मेरी वीडियोस को देख रहे हो और रोज़ उस चीज़ को सुनते हो, लेकिन ऐसे भी बहुत लोग होते हैं जो फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देखेंगे, तो शायद उन लोगों में से किसी को ज़रूरत हो। ठीक है, ये चीज़ तो आप ये भी बोल सकते हो कि सर सेंटेंसेस को एक्सप्लेन मत किया करो जिसको एक बार एक्सप्लेन कर दिया हो। क्यों करूँगा ना मैं तो, क्योंकि जो इंसान पहली बार आ रहा है वीडियो पर वो तो देखेगा ना, वो तो सुनेगा ना, उसके लिए तो पहली बार एक्सप्लेनेशन होगी। तो फिर मार्केटिंग में ऐसा मैं क्यों करूँ कि भाई एक ही बार करूँ और एक ही वीडियो में करूँ, मुझे तो करनी पड़ेगी, तभी मेरा काम <laughs> चलेगा। ठीक है, ये ऑब्वियस सी बात है। ठीक, वो लोग नहीं करते हैं जिनकी मार्केटिंग टीम होती है, और उनकी मार्केटिंग टीम इसीलिए ही होती है क्योंकि या तो वो एक साथ सौ सौ दो सौ बच्चों को पढ़ाते हैं या फिर उनके चार्जेस बहुत हाई होते हैं, तो उनके पास बहुत बचत हो जाती है। ठीक है, मेरे पास इतनी नहीं होती है टू बी फ्रैंक। चलिए, तो एक छोटी सी प्रमोशन फिर से कर देते हैं अपनी क्लासेस की। बेसिक की क्लासेस चल रही हैं सुबह दस से ग्यारह, शाम को छः से सात, बाकी आठ से नौ, नौ से दस, दस से ग्यारह शाम को हमारा स्पोकन क्लासेस चल रही है, जिसमें थोड़ा सा एडवांस्ड और स्पोकन पर हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। फॉर अपकमिंग टू थ्री वीक्स हम स्पोकन पर ही ज़्यादा रखेंगे। मैंने भी class को थोड़ा स्पोकन पर ही ज़्यादा रखा है कि नई चीज़ सीखने से अच्छा हम हर थर्सडे को नई चीज़ सीखेंगे, सिर्फ एक ही दिन नई चीज़ सीखेंगे, बाकी दिन हम स्पोकन पर फोकस रखेंगे। ठीक है, तो चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं इसी के साथ। देखिए, ये इंग्लिश टू हिंदी थी वीडियो, तो बेसिकली इंग्लिश में जो इसने लाइन बोली है वो ये बोली है, not that it is any of my business. एक तो सिंपल सा सेंटेंस है कि it is none of my business, it's not my business, एक तो सिंपल सा सेंटेंस ये हो गया। लेकिन अगले बंदे ने ये बोला कि not, not that it's any of my business. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि उसने कहा कि ऐसा नहीं है कि इससे मेरा कुछ लेना देना है, ठीक है, ये इसे नहीं है, इससे है। तो वो कह रहा है कि देखो ऐसी बात नहीं है कि इसमें मेरी इन्वॉल्वमेंट की ज़रूरत है या फिर इससे मेरा कुछ लेना देना है। तो उसने उस सेंस में ये बात बोली है। सो नॉट दैट, ऐसा नहीं है, it's any of my business कि इससे मेरा कुछ लेना देना है, लेकिन तुम उससे शादी क्यों कर रही हो, ठीक है, लेकिन तुम उससे शादी क्यों कर रही हो। तो शादी करने के लिए दो तीन चीज़ें हैं जिसमें लोग कंफ्यूज रहते हैं। ठीक, एक तो आप गेट का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर आप गेट का यूज़ करते हो तो फिर मैरिड लगाना पड़ेगा। I am getting married, D, ठीक है, वरना आप सिंपल मैरी को भी एक्शन में ले सकते हो। Why are you marrying him, कि तुम उससे शादी क्यों कर रही हो, लेकिन बट तुम उससे शादी क्यों कर रही हो, why are you marrying him, या फिर but why are you getting married to him. दोनों सेंटेंसेस बिल्कुल सही हैं और दोनों सेंटेंस ही प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस है। यहाँ पर तो मैंने मैरी को एक्शन ले लिया, ठीक है, तो I N G लग गया मैरी में, why are you marrying him, और दूसरे सेंटेंस में मैंने गेट को एक्शन ले लिया, <clears throat> so why are you getting married. तो गेट का जब हम यूज़ करते हैं इस तरह से, तो वो क्या दिखाता है, वो कंडीशन को दिखाता है कि तुम इस कंडीशन में क्यों जा रही हो। So why are you getting शादीशुदा, मैरिड। तो शादीशुदा को क्या बोलते हैं, मैरिड बोलते हैं। क्या I am a married man, मैं एक शादीशुदा आदमी हूँ। Are you married और सिंगल, क्या तुम शादीशुदा हो या सिंगल हो। तो शादीशुदा को हम मैरिड बोलते हैं। तो गेटिंग मैरिड किसी के साथ शादीशुदा हो जाना, ठीक है, या फिर आप सिंपल सा रखो मैरी। तो दोनों तरह से इस सेंटेंस को हम बना सकते हैं। But why are you getting married to him, या फिर why are you marrying him, मतलब तुम उसको पसंद भी नहीं करती हो, आई I mean mean, तुम उसे पसंद भी नहीं करती हो। अब इसने सेंटेंस ये बोला था you obviously don't like him, ठीक है। अब इसमें ऑब्वियसली का जो सेंस है वो ये है कि स्पष्ट रूप से साफ साफ दिख रहा है वो चीज़, ठीक है, जाहिर है, जाहिर तौर पर इस तरीके से यहाँ पर जो यूज़ हो वो ऑब्वियसली का यूज़ हुआ। तो ऑब्वियसली कहाँ लगाया, सब्जेक्ट के बाद, ठीक है। तो यहाँ पर you obviously don't like him, तुम जाहिर तौर पर वो चीज़ साफ साफ दिखती है कि तुम उसको पसंद नहीं करती हो। अब इसमें तो कुछ समझाने की ज़रूरत ही नहीं है, एक प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है, वो भी नेगेटिव वाला, ठीक है। तो उसमें सब्जेक्ट आया, हेल्पिंग वर्ब आया, नॉट आया और एक्शन आया, यही फॉर्मेशन रहती है, ठीक। So you obviously don't like him, इसने कहा हाँ सही कहा तुमने, yes you said it right, you are right, दोनों चल जाएंगे, ठीक है। You are right, तुम सही हो, स्टेट ऑफ बीइंग, और you said it right, तुमने सही कहा, तो दोनों तरीके से सही है। You have said it right, अगर आप हैव लगाओगे, प्रेजेंट परफेक्ट में बनाओगे तो भी सेंटेंस चल जाएगा। तो इस चीज़ में ज़्यादा मत घुसना कि ऐसे ही सही होगा वैसे ही सही होगा, इस तरीके से गलत, ना, कोई दिक्कत नहीं है, इससे तुम्हारा कोई मतलब नहीं है। अच्छा, एक चीज़ अभी मुझे प्रीवियस टू प्रीवियस सेंटेंस से याद आया था जिसमें मैंने फॉर्मेशन समझाई थी। ये चीज़ मैं class में तो कई बार समझा ही चुका हूँ, कई बार बोल चुका हूँ बच्चों को, एक दो बार वीडियो में ही बोला है, मैं फिर से समझा रहा हूँ। इस बहकावे में, इस हेयर से में मत आना कि grammar या फिर ये जो स्ट्रक्चर्स है ये ज़रूरी नहीं है, ठीक है। ये चीज़ एक बहुत ही बड़े लेवल पर और बहुत ही ज़्यादा ये चीज़ चल रही है कि आपको grammar की या बेसिक सेंटेंसेस की फॉर्मेशंस की ज़रूरत ही नहीं है अगर आपको इंग्लिश सीखनी है। ये आपको चुका है, चुकी है या सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब, इसकी ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ बहुत चल रही है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। टाइम टू टाइम मुझे बार बार रिपीट करना पड़ता है। I know I may sound bit awkward या फिर वियर्ड टू समवन कि ये चीज़ एक चीज़ को बार बार बोलते हैं, लेकिन मुझे हर इंसान का देख कर चलना पड़ता है कि जो इंसान पहली बार सुन रहा है उसको भी मैं अपना मैसेज कन्वे कर पाऊँ, ठीक है। तो इन चीज़ों के बहकावे में बिल्कुल भी मत आना। इंग्लिश सीखने का मॉडर्न तरीका, इंग्लिश सीखने का नया तरीका, ऐसा कुछ नहीं है भाई। इंग्लिश सीखने का मॉडर्न तरीका क्या हो गया? मैं को क्या, मैं नहीं बोलते, अब कुछ और बोलने लगे हैं क्या मॉडर्न में? नहीं, फॉर्मेशन सेम है, सेंटेंस सेम है, आपको सीखना ही पड़ेगा बेसिक से। और बच्चे हैं मेरे पास इस तरह के जो ऐसे ही सीखे हैं और आज बहुत अच्छा बोल रहे हैं। हर तरह के बच्चे हैं। कुछ आते हैं ओवर स्मार्ट से कि नहीं सर इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है। एक बार एक आया, एक दिन की class ज्वाइन करी अगले बंदे ने, एक दिन, और मैंने उससे अगले दिन पूछा कि आज class में क्यों नहीं आए? कह रहा कि सर ऐसे थोड़ी ना इंग्लिश बोलनी आ जाएगी। मैंने कहा तो कैसे आएगी? कह रहा सर ऐसे नहीं आ सकती। मैंने आएगी कैसे वो बताओ, बस वो आंसर नहीं था। सर ऐसे नहीं आएगी। मैंने कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक। ऐसे लोग ना साल दर साल, महीनों दर महीने भटकते रहते हैं, कभी इधर कभी उधर। तो इसको ओवर स्मार्टनेस बोला जाता है। जब एक टीचर कई सालों से पढ़ा रहा है, और हाँ टेस्टिमोनियल्स जो होते हैं, जो एक रिजल्ट होता है किसी कोई और बच्चा बताए, लेकिन अब आपको कैसे पता चलेगा कि वो एक बंदा पेड है या अनपेड है? उसको किसी ने पैसे तो नहीं दिए हैं ऐसा बोलने के लिए कि हाँ मैंने इनकी class ज्वाइन करी और मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला, ठीक। ये चीज़ तभी पॉसिबल है जब ऐसा इंसान जो आपका फ्रेंड है कोई भी है, वो आपको रेकमेंड करता है कि देख मैंने उनकी class ली और मैंने उनकी क्लासेस को ज्वाइन करके ये सारी चीज़ें सीखी हैं, and I know how to speak English, I can understand way better and the classes are so fine that you must join. वहाँ से जब रिकमेंडेशंस मिलती हैं तब आपका काम बढ़ता है और उससे समझ में आता है कि आप एक अच्छे टीचर हो। और मेरे पास रिकमेंडेशंस बहुत आती हैं, ठीक है। चलिए फिलहाल हम अपने पॉइंट पर आ जाते हैं। This is how I get mistake on my ways, ठीक है। इससे तुम्हारा कोई मतलब नहीं है। तो इसने कहा it's none of your business. तो इसने पहले कहा कि हाँ तुमने सही कहा, यस यू आर राइट, इससे तुम्हारा कोई मतलब नहीं है, it's none of your business, ठीक है। तो ये एक ईडियम के तौर पर ही आप इसको यूज़ करो, it's none of your business, मतलब इससे तुम्हारा क्या लेना देना भाई, इस ये इससे तुम्हारा कोई मतलब नहीं होना चाहिए, इससे तुम्हारा कोई मतलब नहीं है। So it's none of your business. तुम बस अपने काम पर ध्यान दो, हमें पहले, हमें पहले ही देर हो रही है। यहाँ पर जो पहले ही देर हो रही है ऑलरेडी वाला सेंस आएगा, इसमें हिंदी में लिखा नहीं है लेकिन इंग्लिश में आएगा। तो इसने कहा कि तुम बस अपने काम पर ध्यान दो। एक सेकेंड, हाँ जी, तो तुम बस अपने काम पर ध्यान दो। अब देखो इम्पेरेटिव सेंटेंसेस है जहाँ पर हम किसी को कुछ करने के लिए बोलते हैं। अगर सेंटेंस में सब्जेक्ट नहीं है कि बस अपने काम पर ध्यान दो, तो सेंटेंस शुरू होगा एक्शन से, just focus on your work. अगर पर्सन आ गया कि तुम अपने काम पर ध्यान दो, तो पहले सब्जेक्ट आ जाएगा, वो पर्सन आ जाएगा, नेगेटिव में नहीं आएगा। नेगेटिव में सेंटेंस डोंट से ही शुरू होगा कि डोंट यू डेयर, हिम्मत मत कर देना ऐसा करने की, ठीक है। Don't you look at me, मेरी तरफ मत देखो इस तरीके से, ठीक है। So you don't look at me का मतलब तुम मेरी तरफ नहीं देखते हो, और जब मुझे किसी को बोलना है मेरी तरफ देखो मत, so don't you look at me, इस तरीके से बोला जाएगा। तो यू जस्ट फोकस, अब यहाँ पर तुम की बात आ गई, तुम बस अपने काम पर ध्यान दो, तो यू का हमने यूज़ किया। तो you just focus on your work, just का मतलब क्या है यहाँ पर बस के सेंस में आया है कि यू जस्ट फोकस, तुम बस फोकस करो ऑन योर वर्क, हमें पहले ही देर हो रही है, we are already getting late. अब देखो यहाँ पर भी गेट का यूज़ आया, कैसे बनाओगे, वी आर ऑलरेडी लेटिंग, कैसे बनाओगे, लेट में आईएनजी नहीं लगा सकते, तो हमें देर हो रही है, हम किसी कंडीशन में जा रहे हैं। अब आप यहाँ पर वी आर बीइंग लेट भी बोल सकते हो, अगर लेट हो गया, ठीक है, देर हो गई। अब मान लीजिए कहीं पहुँचने का टाइम था दो बजे का, सवा दो बज रहे हैं, मैं बोलूँ कि आई एम गेटिंग लेट, नहीं, आई एम ऑलरेडी लेट, ठीक है। तो आप यहाँ पर ये बोल सकते हो कि we are being late today या फिर we are already late today. तो हम उस कंडीशन में अभी कॉन्टिन्यू है, वी आर बीइंग लेट, ठीक है, या फिर आई एम लेट और वी आर लेट, आप ऐसे बोल सकते हो। लेकिन अगर मान लो कहीं पहुँचने में आधा घंटा लगता है और वहाँ पर आपको दो बजे पहुँचना है और अभी हो रहे हैं वन फोर्टी, तो आप बोलोगे वी आर गेटिंग लेट, भाई हमें देर हो रही है, वहाँ पहुँचते हुए हमें टाइम लग जाएगा। तो अब आप देरी की कंडीशन में जा रहे हो, so we are getting late. तो गेट का जो यूज़ है ये बहुत ही प्रिसाइजली समझना ज़रूरी है, ठीक है। गेट ऐसे ही समझ में नहीं आता है, गेट को बहुत ध्यान से समझना पड़ता है। So you just focus on your work, तुम बस अपने काम पर ध्यान रखो, we are already getting late, हमें पहले ही देर हो रही है। इसने कहा कि जैसा तुम कहो, वट एवर यू से, जो भी तुम कहो, वॉट एवर। तो वॉट एवर की जगह यहाँ पर आप क्या और लगा सकते हो, एज यू से, ठीक है, एज का यूज़ भी आ सकता है, वॉट एवर का यूज़ भी आ जाएगा कि जो भी तुम कहो, जैसा तुम कहो, चलो ठीक है जैसा तुम कह रही हो हम चलते हैं वहाँ पर। इस तरह का पता है क्या, ये लोग इंग्लिश में इस तरीके से बहुत बोलते हैं, you know what, you know what, ठीक है। जैसे हम हिंदी में कई बार बात करते करते कई बार बोल देते ना, पता है आज क्या हुआ, ठीक है, पता है आज मैंने राहुल को देखा, तो ये जो पता है का यूज़ हम करते हैं, मैं भी बहुत बोलता हूँ और बहुत से लोग काफ़ी बोलते हैं। तो ये जो पता है हम बार बार बोलते हैं, इंग्लिश में इसको you know बोल देते हैं, ठीक है। तो जो लोग इंग्लिश में बात करते हैं तो वो बार बार इस चीज़ का you know का यूज़ करते हैं, you know lots of people are there, पता है बहुत सारे लोग हैं, इस तरीके से। सो यू नो व्हाट, पता है क्या, भाड़ में जाए इलाज, to hell with the treatments, to hell with someone, एक कैजुअल टर्म है, ठीक है, टू हेल विद यू यार, या फिर मैं कहूँ कि यार कल एग्जाम है, to hell with the exam, ए भाड़ में गया एग्ज़ाम। तो इसको हम गुस्से के सेंस में एक एक्सप्रेशन के तौर पर ये निकल कर आता है कि जब हम किसी चीज़ में गुस्से की टोन से कोई चीज़ बोलते हैं, अरे यार भाड़ में गया ये, ठीक है। जैसे आपने कहा कि यार मेरा तो आज जिम है, मैंने कहा भाड़ में गया तुम्हारा जिम, मैं नहीं आऊँगा, so to hell with your gym I will not come, ठीक। तो इस तरह से यूज़ करेंगे। So to hell with the treatments, भाड़ में गया इलाज, वैसे भी कोई फ़ायदा हो ही नहीं रहा है, वैसे भी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। तो जो इसका इलाज चल रहा है ये व्हील चेयर पर है। अगर आपको पूरी स्टोरी देखनी है तो पिछले तीन चार जो वीडियोस हैं वो बिल्कुल सेम सीरीज़ पर ही चल रही हैं। तो बेसिकली दिस गर्ल इज़ हैंडीकैप्ड, तो वहाँ पर इसने उसी इलाज के बारे में बात कर रही है कि इससे वैसे भी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। ओ हो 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 हो, ये मैंने क्या कर दिया <laughs> नीचे मैंने रोमन में लिख दिया गलती से, ठीक है, क्योंकि वे बेसिकली क्या होता है जब मैं ऐसे टाइप करता हूँ तो वो हिंदी में ऑटोमेटिकली टाइप हो जाता है, ठीक। इसको हम बोलेंगे कैसे, चलो इसको यहीं पर ही देख लेते हैं। इससे वैसे भी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, ठीक। इसको कई तरीके से बोल सकते हैं। लाइक पहला तरीका कि I am not getting any benefit from this anyways, या फिर anyways there is no benefit from this treatment. इनको दो तीन तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है। तो इससे कोई फ़ायदा ही नहीं हो रहा है, ठीक है। There is no result anyways, I am not getting any benefit from this treatment anyways, या एनीवेज को आप पहले लगा दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस मुझे कहीं ले चलो, जस्ट टेक मी समवेयर, ठीक। समवेयर, हेयर, देयर, होम, इनके साथ टू मत लगाना। अगर यहाँ पर ये होता कि मुझे हॉस्पिटल ले चलो तो वहाँ टू आता, so just take me to the hospital, ठीक है, फिर आता। लेकिन अब यहाँ पर समवेयर है, इसमें आपको टू लगाने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट टेक मी समवेयर, ठीक है, कि मुझे कहीं ले चलो। इसने अब लड़के ने पूछा जैसे कहाँ, लाइक वेयर, लाइक वेयर, जैसे कहाँ, कहीं भी, ये तुम पर निर्भर करता है, ठीक है, एनीवेयर, कहीं भी, it is up to you, it depends on you, दोनों बोल सकते हो। और कैजुअली अगर आपको बोलना है तो आप ऐसे ही बोल सकते हो कि the ball is in your court, कि भाई तुम पर डिपेंड करता है जो भी जैसा भी तुम्हें करना हो, अब डिसीजन तुम्हारा है, इस चीज़ को हम ऐसे ही बोल सकते हैं। सो एनीवेयर, कहीं भी, इट्स अप टू यू, ये चीज़ तुम पर डिपेंड करती है, ठीक है। चलिए, तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपके लिए वीडियो यूजफुल रही होगी। कोई डाउट, कोई क्वेरी हो so do let me in the comment section. Video पसंद है लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.